भूतिया कुवां केशबपुर गाउं में अधिकतर लोग खेती करने वाले ही थे पूरे गाउं में सिर्फ दो ही कुवें थे जिनसे लोगों को पानी मिलता था उस समय भाद गाउं का एक कुवां पूरी तरह सुख गया अब पूरे गाउं के लोग पानी की ज़रूरत के लिए एक ही कुवां पर निर्भर थे दूसरे कुवें से पानी भरते भरते लोगों को लगा की कुवें में कोई भूत रहता है जब गाउं के किसान कुवें से पानी भरते थे तो उन्हें अजीब सी आवाजे सुनाई देती थी खेती करने वाले पुर्षों की पत्नियों तो डर के मारे कुवें के आसपास भी नहीं आती थी धीरे धीरे पूरे गाउं में बात फैल गई कि कुवां भूतिया है अब रात के समय कोई भी कुवें के पास नहीं जाता था इसी बीच गाउं का एक बच्चा कहीं खो गया काफिर डोडने के बाद भी बच्चा जब नहीं मिला तो कुछ लोगों ने कुवें के पास बच्चे को देखने के लिए गए वहाँ पहुँचे लोगों ने बच्चे को कुवें के अंदर मरा हुआ पाया अब एक तो कुवें का पानी खराब हो गया और दूसरा बच्चा कैसे मरा इसको लेकर गाउं में सभी किसान परेशान हो गए सबने एक दिन मिलकर नया कुवां खोदने की सोची कुछी दिनों में कुवां सबने खोद लिया और इसमें पानी भी आने दिया अब पूरे गाउं के लोग ने कुवें से ही पानी भरते थे और भूतिया कुवें की तरफ जाना सबने बंद कर दिया था बड़े लोग तो समयधार थे इसलिए कुए के आसपास नहीं जाते थे लेकिन बच्चे वहाँ अक्सर खेलने के लिए पहुँच जाते थे एक दिन चार-पांच बच्चे भूतिया कुए के पास खेल रहे थे तब ही एक बच्चा कुए में गिर गया उसके चिखने की आवाज सुनकर उरे गाउवाले दोड़ते हुए भूतिया कुए के पास पहुँचे उन्होंने कुए के अंदर देखा तो बच्चा मरा हुआ दिखा सबने उस बच्चे के साथ खेल रहे दूसरे बच्चे से पूछा आखिर क्या हुआ था बच्चे ने कहा वो खेलते खेलते पानी में देखने गया और अचानक कुए में गिर पड़ा इस आथसे से बाद गाउवालों ने तुरंत एक तांत्रिक को जाकर कुए के पास बुलाया वहाँ पहुँचकर तांत्रिक ने बहुत सारे मंत्र पढ़े जिससे सुनकर भूत सब के सामने आ गया तांत्रिक ने अपनी विद्या का इस्तमाल करके उसक्यों को छोड़कर जाने के लिए कहा भूत ने तांत्रिक की बात को मानने से इनकार कर दिया तांत्रिक ने पूशा तुम क्यों नहीं जाओगे यहां आकर बच्चे मर रहे हैं इसलिए तुम्हें जाना ही होगा भूत ने जवाब दिया इस कुए में सालों से मेरा पुरा खांदान रहता आ रहा है मैं यहां से बिल्कुल नहीं जाओंगा इतना कहकर भूत कुए के अंदर चला गया अब तांत्रिक ने गाओं के लोगों से कहा इस कुए में मुझ को ढख दो ऐसा करने से किसी तरह से हाथ से नहीं होंगे यह सुनते ही गाओं के मुख्या ने तुरंत काम शुरू करवा दिया दूसरे दिन कुए के मुख पर जाली डाल कर पूरी तरह से रेत और सीमट से पकाड़कन बना दिया गया और उसे ढख दिया गया अब सारे गाओं वाले खुशी खुशी रहने लगे उसी दिन के बाद से गाओं में ऐसी किसी तरह की घटना नहीं हुई और भूत्वक विएंगे डर से लोगमुक्त हो गए कहानी से सीख किसी भी परेशानी में हार नहीं माननी चाहिए किसी ना किसी तरिके से उस परेशानी से बाहर निकला जा सकता है तो यह थी हमारी आज की कहानी I hope कहानी आपको पसंद आई होगी कहानी कैसी लगी अपनी रह जरूदे कमेंट करके साथ ही वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों को शेर कर दे चैनल पर नहीं होते सब्सक्राइब करना न भूले साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ओल पर सड़ कर दे तक यसी धिर सारी रोचक कहानी आप तो पहुंचती रहें सबसे पहले फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी के साथ एक नई सिक्षा के साथ तब तक के लिए धन्यवाद